अगला पेपर है अगला कॉस्चन है चाइड डेवेल्पमेंट एंड पेडागोजी दा कॉस्चन नम्बर है थोड़ा बड़ कर लेने हैं दिखाई देगा एडेवेल्पमेंटल प्रस्पेक्टिव इनवाल्व कंसर्न विद दी चेंजिस अकर ओवर टाइम जब भी विच है के विकास पर पेग समेदे नाल नाल किस विच वापरे परवर्ता नाल संबंदत है चार आप्शन देती हैं गई हैं के असी शुरु वाले वीडियो विच भ अर्थ की है के चेंज चेंज केड़ा प्रोग्रेसिव पॉजिटिव लर्निंग विच शामल है मेची ओरेशन इसनों हेल्प कर दी है लेकिन इन्हें पुछा है के ओ केड़े-केड़े आस्पेक्ट ने फॉर्म फॉर्म मीन तुसी देख सकते हो फॉर्म हॉर्म तुसी हुआ है तो चोटा बच्चा है वड़ा अगे-गे-गे रूप बदल रहा है अ अच्छाय रूप कि तो बदल vivid video होईगा देखRAY दें आ हाँ हाँ रूप कि तो बदल आदा है कि यडि रूप है एस सेल स्हाई एक कि चल दो दो सेल डिवाइड हो गए, दो तो चार हो गए, चार तो अठ हो गए, अठ तो सोला, सोला तो बत्ती, बत्ती तो चौंट, सो ए शेप देखो, एक सेल तो जो तो कंसेप्शन समय सी, ओदों ही बदल रही है, हौली हौली ए शेप जड़ी है, नौ महिन्या विच पूरे बेबी विच तब्दील हो जान दी है, उस बेबी तो बाद ए शेप फिर चेंज हों दी है, हैड दी, बाकी पार्स दी, फिर बच् नाल प्रिंसिपल सनु समझ आ रहा है, जिड़ा इदे विच पुछिया गया है, के सीक्वेंस, ठीक है, फॉर्म विच परवर्तन देख लिया, हां जी आ रहा है, सीक्वेंस परवर्तन आ रहा है, सीक्वेंस मतलब के सीक्वेंस फॉलो कर दी है, डवल्पेंट के नहीं, सीक सीक्वेंस है पहला बच्चा लेटेया होया है फिर बैठना सिखदा है लग बग पांच शेमी नेविच फिर दस ग्यारा बारा में ही नेदे करीब रिड़ना सिखदा है एक साल तो बाद लग बग खड़ा हो जाना है फिर तुरना सिखदा है सो इस सीक्वेंस है एक तो बाद ही दूसरी होएगी दूसरी तो बाद ही तीसरी होएगी तीसरी तो बाद ही चोथी होएगी चोथी तो बाद ही पंजमी होएगी ए नहीं हो सकदा कि बच्चा सिद्धा तुरन लग पिया जा बच्चा सिद्धा खड़ाव लग पिया जा बच विच भी है, sequence विच भी है, जे दो विच है, ते all of the above वा वा सिद्धा है, लेकिन rate नो भी देख लेना चाहिदा है, rate दा की मतलब है, rate दा मतलब है, speed, किन्नी गती नाल पड़ा हो गया है, जे में अजी पिछे देख्या है, इक सेप्शन दे टाइम, एक सेल, एक सेल है, स्पर मिलके एक हो गया है, एक सेल तो साड़ी ग्रोथ हों दिया थे, एक गती इस दी किन्नी तेजी नाल है, ओ दिखाया जा रहा है इस वीडियो दे विच, के एक सेल तो दो सेल हो गया है, बड़ी जल्दी विच दो तो चार हो गया है, बड़ी जल्दी चार तो अठ, अठ तो स सोला तो बत्ती एस तरह बड़ी तेजी नाल पहले महीने विच इस सहलती गती हुं दिया है। किस स्टेज विच सब तो तेज गती नाल बच्चे दा विकास सुनदा है तो प्री नेटल आएगा जो कंसेप्शन दे दरान है। अच्छा उस तो बाद भी नौ महीने दे विच इक सिंगल सेल इनना छोटा है कि नंगी अखना तुसी वेख नहीं सकते। लेकिन उस दा विकास जड़ा है जिसनों ग्रोथ किया जा सकता है। वो किन्नी तेजी नाल हो रहा है। एक प्रून बन चुका है, बच्चा शेप ले रहा है। और जल्दी ही वो अपने अकार वेच औरना शुरू हो जानदा है। इस तो इलावा, प्री नेटल पीरट तो बाद, एक बूर ग्राफ है। अपा देख सकते हैं। प्री नेटल पीरट तो बाद, जो तो बर्थ होंदा है, इनफैंसी कीरट पहला होंदा है। ओ धुल्बी अजड़ा बच्चे दा ग्रोथ रेट है। और तेज होंदा है। सिर्फ अडोल्सेंट विच फिर जाके तेज हुन्दा है ये मिडल वाला पीरट जड़ा है इदे विच ग्रोथ रेट तीनी गतिदा हुन्दा है सो तिन में स्टेजा मनिया जान दिया है जो दो रेट बड़ी तेजी नाल हुन्दा है प्री नेटल विच जनम तो पहला जनम तो एक दिम बाद जो इन फैंसी पीरट है ते फिर अडोल्सेंट ओवी अरली अडोल्सेंट पर बढ़ती पीरट बे बिलकुल को जे कंपेर कीता जा वही ए तिन्ने तरह किसे तरह भी तो रहनों कोश्चन पुछे जा सकते के विच ओफालुविंग स्टेज के ठीक हैं स्टेज जा मिचो केडी स्टेज विच गती तीनी हुन्दी है जा तेज हुन्दी है जा सवाड़ा कॉश्चन सी के development form विच भी चेंज देख्या जान अगला question है, thinking process involved in producing an idea concept that is new, original and useful, is termed as, original ते new दा लगवक्त से मीनिंग है, चार option ने creativity, innovation, intelligence and synetrics, अच्छा question है, लेकिन क्योंकि जदो new शबत आंदा है, बिल्कुल new शबत आंदा है, ते answer बिल्कुल clear हो जांदा है, के answer की है? कोई भी new idea, कोई learner produce करता है, new idea दा मतलब की है, इस दा सिद्धा मतलब originality भी है, ठीक, new idea के पहला वो idea exist नहीं सी करता, जे कर्मा लोग, ए लर्नर एथे है, तर्टित एथे, कोने चो ओ आइडिया है, पर एस शक्स ने उस दा आइडिया ना पढ़िया है, ना YouTube ते देखिया है, ना किसे teacher ने दस्या है, ए उदे संपर, ए दा idea उस दे संपर्ख विच नहीं है, मीन एक नवा idea एक को समय दो जा दो तो वद मनुखा दे brain विच आ सकता है, जे कर इस नो copy नहीं कीता गया, ठीक है, नकल नहीं मारी गी, ता ए एस शक्स दी originality है, novelty है, idea प्रड्यूस करन भी, इसे तरह ओ नमा idea भी हो सकता है, object भी हो सकता है, problem भी हो सकता है, the most important and most difficult चीज जड़ी creativity चुन दी है, कि नम्या problem pose करने या, एस solution हाल ही कोई दे सकता है, लेकिन नम्या problem identify करने या, लग लेन या, यह ओखा होंदा है, सो एक कुछ भी नमा करना, plus जड़ा useful हुए, useful दा मतलब है, कि solution, useful दा मतलब है, daily life which aren't वालिया problem नो solve कर सकना, so ए ओरिजिनलिटी है, major criteria of creativity, ठीक, लेकिन creativity के कुछ dimension दा नो दसन लगा है, इस ते होर question पुछे जा सकते हैं, इस दिया major 3 dimension है, originality गल कर चुके है, fluency and flexibility, elaboration भी है, लेकिन this is less important, elaboration दा मतलब है, किसी idea दा कोई किन्दा विस्तार कर सकता है, for example मैं तो नो किया, गुलाब दे फिल्ट, teacher ने एक student नो किया, जा class विच किया, कि गुलाब दे फुल दे, एकदम बोलना है, ते एक बच्चा उते पांज मिन्ट बोल सक्या, दूसरा सिफ एक मिनिट बोल सक्या, it means पांज मिन्ट बोलना बच्चे दी, elaboration is more, उदे creativity दी एक डिमेंशन जादा है, चलो आओं समझ दे हां, कि fluency ते flexibility की हुंदी है, मैं यह मान के चल दे हां, कि असी एक बच्चे नो, मैं एक बच्चे नो किया, कि बेटा, रोज, मैं एक प्रॉब्रम दस रहे हैं, class विच कि बेटा, रोज अब दा, full on दा है, सबने सोचना है, ते अपने copy ते जल्दी जल्दी लिखना है, जिनने ज्यादा लिख सकते हैं, जिनने वक्रे तरह दे विचार लिख सकते हैं, और जिनने कट टाइम च लिख सकते हैं, कि कि रोज, दौा, प्रयोक, daily life, की की किता जा सकता है, एक बच्च मालो, एक पहला बच्चा है, एक पहले बच्चे ने पांच विचार लिखे, ठीक, दूसरे बच्चे ने दस विचार लिखे, ठीक, इट मीन्स के फ्लूरेंसी इस बच्चे दी ज्यादा होई, मीन, number of ideas, number of solutions, number of जो object भी कह सकते हैं, लेकिन ये थे idea दी गल्द करांगे, जिसने ज्यादा number देते हैं, पर एक पच्चा सी, पर एक पच्चा होना जो एतना दा सी, यही बच्चा चलो लगा ले ने हैं, जिसने ये पंजा विच्चों, category number, एक विचे का idea देता है, medical, ठीक है, एक जो चार है में category दी example बनाई है, इस तो वद भी category या सोचिया जा सकते हैं, बड़े कट शक्स हुन्दे हैं, कि जड़े वक वक category विच जाके नमे विचार दन्दे हैं, हो सकता है कि एना ने दस में, दस में चार aesthetic चिदते हों, ठीक है, इत मींज एना दी fluency ज्यादा है, लेकिन flexibility, क्योंकि एक category विची रहे, flexibility कट है, एक शक्स दी fluency कट है, लेकिन flexibility, क्योंकि एक शिफ्ट किते category एक तो दूजी विच भी, दूजी category तो तीजी category चे, तीजी चो हाँ, कोई शक्स छे, साथ, आठ, होर categories, विच भी, शोर सकता है, so flexibility में, के एक category तो दूसरी category, विच शिफ्ट कोई creator किना करता है, so a dimension सी तिन, चार्ज़ियां असी गल किती है, creativity दिया, answer सानुस पर्ष्ट है, असी होर learn कर रहे हैं, कि TET, विच होर question के हो, केड़े बन सकते ह दूसरा सानु concept clear है, तब किसी होर option चो ओ, option पाई गई है, और question विच, ते असी ओनुस समझ के right answer ते जल्दी पहुं सकते है, creativity दे गल्लस ही कर रहा है, ठीक है, intelligence दे creativity च फरक किस तरह किता जांदा है, pen में एथी ले लेना हा, red pen, okay, creativity ले divergent thinking कम कर दी है, intelligently convergent, ज्यादा कम कर दी है, इक गल्ल याद रखनी है, gilford दे model विच, gilford दी theory है, structure of intellect, उनना ने पहली बार intelligence दी theory दे विच, convergent दे नाल, divergent वी प्लस कर दो, इसी divergent, divergent, मैं इते दिखा देना हा, उना दा model, जी मेरी कुल प्या है, चायद नहीं जाना पढ़ेगा, वापस, okay, एक गिल्फर्ड दा model है, इदे विच, ए जो operation है, तिन पागा विच थियोरी मंडी हुई है, content production दे operation, एक question पुछा जा सकता है, ठीक, और क्योंगे classes पुछ यह जा सकती है, मैं सिर्फ ए दसना चालना हा, के ए थियोरी ने पहली वार, ए भी question आँदा, इवन UGC वीच ए question आँदा है, पहली वार convergent production दे नाल नाल, divergent production नो, जीडी creative ideas ने, उसनो intelligence दा part दस्या है, ठीक, so clearly 100% असी यह नहीं कहा सकते, intelligence विच सिर्फ convergent thinking होंदी है, नहीं divergent thinking भी हो सकती है, लेकिन dominate convergent thinking ज्यादा कर दी है, वापस चल दे हाँ, इन्नो वेश, अच्छा, intelligence हो गया, intelligence नो हो तरह भी, ability to adjust, ability to learn, ability to abstract reason, भी कहा जानता है, ठीक, intelligence पहला, theories ने, one factor, two factor, multi factor, theory, group factor, theory, structure of intellect theory, factors, theories ने, cognitive theories ने, जिच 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 ए, emotional intelligence पहला, innovation, okay, innovation की उन्दा है, innovation लगी तो आनो invention नो समझना पहेगा, invention की चीज हुनदी है, कोई चीज first time first time world which kisya ने बनाई for example बलब रहा बलब नहीं बने अभी चोलो भी आइसे बलब बन गया ठीक है addition first time जिना ने बनाया ठीक एह होगी invention लेकिन जनो एक बलब बन गया दुनिया दे किसे एक शक्स ने मालो एना ने एस बलब नो बोर इंप्रूव कर लिया एदे use multiple कर लिया एदे इच कलर चेंज कर लिया एस दे विच बिजली दी खपत कितना कटनी है ओ कर लिया कोई भी example it means invention एक बंदे दी सी दूसरे बंदे ने innovation कर लिया के हो invention विच improvement ही आदी by using the research ठीक research ना ली एना ने किता सी research ना ली एना ने किता है so innovation विच invention प्लस creativity आदी creative idea के उसनो ओ इंप्रूव तूसी देखो पहला एरो प्लेइन जड़ा बनया सी इन्हें इन्हें एक्सपेरिमेंट कीते गैसी उस तो बाद एरो बने एक शक्स ने कोई improvement किती दूसरे शक्स ने वाट जी कोई तीसरी ने चौप थेने पर it means innovation बहुत ज्यादा लोकां द्वारा किती जा सकती है जड़ी invention है सिर्फ एक व्यक्ति द्वारा किती जा सकती है next असी देख देहां सड़ा answer वैसे clear है thinking process original new है creativity क्योंकि creativity यह दर विची शामिल है लेकिन यह दर विची रिसर्च प्लस invention किसे दी शामिल है अच्छा सिनेटिक्स सिनेटिक्स क्यों रॉंग answer है सिनेटिक्स creativity ने किस तरह related है सिनेटों सी करते है methods of developing creativity ठीक बहुत important है सिनेटिक्स अच्छी टर्म है तिन method जड़े most common है उसे question आ सकदे हन वो केड़े हन वो तिन method केड़े हन number एक सिनेटिक सिनेटिक्स ते whole question की आ सकदा है कि सिनेटिक्स किस द्वारा ड्वालन पीती गी garden and prince थोड़ा बड़ा कर दता है यह ज्यादा हो गया एक मिनट हाँ एह ठीक है एह answer सिनेटिक्स ना जोड़ना है ठीक दूसरा है सर्देकोर ओसबॉर्ण ओसबॉर्ण ने brainstorming दा जड़ी टेकनीक दती है brainstorming technique की है कि तुसी किसे problem ते freely जिनने idea आन दे आन दे आन दे नोट करी जएने नोट करी जएने नोट करी जएने एक person ते भी apply हो सकती एक group ते भी apply हो सकती तुसी अपने आप ते खुद ते भी कर सकती है for example तुसी रीड करने लगे है कोई चलो राइटिंग करने लगे है ठीक है मालो एक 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 आर्टिकल लिखन लगे है एक लेंग्विज वाले विच पेपर विच भी इंपॉर्टन है so पहले step ते उसी लोग गुलाब ये फुलत लिखन लगा है डिक है गुलाब ये फुलत आ गल करनी है, मैं गुलाब दे रिलीजिस न गल करनी है, मैं उस दी मेडिकल दी गल करनी है, मैं गुलाब दे जड़ी काश्ट हुंदी है, खेती बड़ी हुंदी है, एग्रिकल्चर उस दी गल करनी है, मैं गुलाब दे जड़े जड़े एनवायरमेंटल फेक्टर ने उस दी मैं इस दे बचाव दी गल करनी है, सेव किद्धा करना है, मैं इसनों कराविच शत्ते जा नमे टंग ना, उगान जड़ी है, इन्नोवेशन हो या, मैं उस दी गल, मैं आइडिया नोट करिये ना कि मैं उस पिपर विच की की लिखना चाहना है, चीक, इस वकत जो मैं एक ब्र आइडिया और वट इस बैड आइडिया, जे तुसी एवैलुएट कर दे हो, तो किसी आइडिया नो बैड गाहन दे हो, तो थिंगिंग प्रसेस हो थे, रुक जान दे है, मैं सोचना में टावां गई है, या, फी गलत कहा रहा, इस लिए, फ्रीली आन देना, इवैलूएट नहीं करना, जेजमेंट नहीं करने, जिनने आइडिया आन दे हो, दूसी स्टेज दे फिर तुसी देख दे हो, कि मैरे जिनने आइडिया आन दे हो, नहीं है ना, जो मेरे केडे कम दे है, मैं इसनो किस और चलगा हमा, फिर रफ तुसी ऐसे लिख दे हो, जा आर्टिकल जालता है, इसनों problem solving दीगी टेकनीक किया जालता है और creativity दीगी, cinematic होगी, दूसरी सबीगी होगी, brainstorming, ठीक, तीसरी है attribute listing, attribute इसे चीज दे, feature नों, लिस्ट करना, इत्ते भी question इस तो वद नहीं बुच्छा जाएगा, यह नाम कुछी, क्राफोर्ड याद रख सकते हो, नोट कर सकते हो, कदों इसने दित्ता एह याद कर सकते हो, so इत्ते असी बापस सिलांगे, के साढ़े, जो terms साढ़े question विच सी, ओ समझ लेंगा है, तीसरा, transmission of traits from parents to offspring, ठीक है, very easy question, traits the genes there जरिये हों दी है, ठीक है, इनने transmission of traits from parents to offspring genes दे जरिये हों दी है, लेकिन उस process नो heredity क्या जाना है, heredity को total process है, जिदे विच, चलो इस तरह समझ लेने है, थोड़ा, जिदे विच मनलो, ए parent, ए parent, ए parent, ए parent, ए parent दे अग्यों चलो, इत्तिर कर देया, ये male, ये female, इनना दे ले baby, mama, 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 papa, mama, mama, papa, mama, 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 papa, mama, mama, ये immediate parent है, इनने तो ए बेबी पैदा हुआ है, ए बेबी जो पैदा हुआ है, इनना दे विचो 23 chromosome, इना चो भी 23 क्रोमोजोम, total 46 क्रोमोजोम, हम क्रोमोजोम की हुंदा है, क्रोमोजोम conception दे टाइम ते DNA दे जीन्स नू लेके बैठा हुया है, ओ जीन्स, अनेक जीन्स, जेदे विच बाला दा कलर दा जीन, अखा दे रंग दा, डिजीज वाले जीन, ये सारे हुंदिया, जेद अदे इना दो, अदे इना दो पास हो गए, ये पास होंदी, ये ट्रेट दे इस तरह पास होंदी प्रक्रियानों, हेरेडिटी केंदी हैं, असी एक दो question जड़े related हो, पुछे जा सकदे हैं, वो देख लिए, इना जो कुछ question बन सकदे, जब पुछे जा सकदे, ने, एक दो question technical, biological question भी पुछे गए हैं, सब तो पहला है cell, देखो एक cell सीकेंदे ने, प्रमात्मा है, नहीं है, question पता नहीं किस तरह आ जानदा है, एक एनी छोड़ी चीज, जिन्हों तुसी अखनल वेक नहीं सकदे, cell, वो देख, central part है, उस दा part, nucleus, वो देख, इना छोटा part, उस दा part ह है chromosome, जिड़े 26, 26, 46 दी गल करके हैं, 23, 23, and 46 दी हुँ गल कर, उस chromosome दा एक एना पार्ट है, जिसनों एड़ ड़गर के, देखो ही, वड़ी चीज, वड़ी चीज दा एक छोटा part है, उसनों वड़गर के बखाया गया, उस दा एक हजारमा लखमा आशा है, उसनों वड़ग है, जीन, कुशन आजानदा हम दा अक्सर आनदा है, हीरी डिटी दा carrier की है, vehicle की है, हैरी डिटी कितना पास आनों दी है, थू जीन्स, जे जीन्स नहीं है तो तुसी DNA answer कर सकदेछे, जे DNA नहीं है तो क्रॉमोजों इना दे विच्चों तिनना चों आंसर आना है पर एए स्केल गयो पार्ट पार्ट है एए याद रखनली सेल नुकलस क्रोमोजोम डीने एंड जीन तुसी नोट कर सकते हो वापस चल दे हैं जीन्स प्रोमोजोम एदे बारे असी पढ़ लिया हैरेडिटी बारे पढ़ लिया एनवायरमेंट जो हैरेडिटी तो बिना बाहर सब कुछ है बेशको साड़े रिष्टे हन उस तो आड़ी डाइट है तो आड़नों जो लेंगज है एजूकेशन है इस एनवायरमेंट दे ध्यूरी करके ही सानों आसी टीच सानों किता जानता है स्कूल बिच ठीक होम्यो स् इस शिस्टम भी क्या जानदा है बैलेंस करने वाली प्रकेरिया साड़े बॉडी विच अलड़ी हर जीवां विच है मन लोग बारन कोई थ्रेक्ट होंदा एक ब्लड प्रेशर दी एक्जामपल है जे मन लोग ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई होंदा है तो बॉड आटमेटिक कोशत कोशिश कर दीकर हाट नोण स्ब्रिता जा जबें जेक्र अ बट प्रेशर बहुत जादा दाउं होंदा है ब्लाड हृट्व् dedic style यादा वेल आइक्जामपल हान अक्जामपल हन्किए है साड़ा एक कोई चीज टेंपरेचर है मालो ब्लैड प्रेशर दी गल है हार्ट बीट दी गल है वो डिस्टर्ब हों दी है तो मैसेज जांदा है मैसेज ब्रेन तो फिर आटोमेटिकली दूसरे आंग स्पोर्ट कर दे हंकि ये बैलंस जेड़ा बिगड़ गया है ठीक हो जा स्टेट रहेगी बैलंस भी स्टेट रहेगी एकलिब्रम बनिया रहेगा लगातार चल दी रहेंदी है तो फिर असी सर्वाइब कर सकते हैं अगर बिगड़ जांदी है असी बिमार तो डेथ वल चले जाने हैं तो एदा साड़े आंसर में कोई संबंध दिखाई नहीं दिन चाहिड इंट्लेक्च्छोल डेवल्पमेंट वेरी इजी बहुत ज्यादा इजी कोश्चन अ सैंसरी मोटर प्री ऑपरेशनल कंक्रीट ऑपरेशनल फॉर्मल ऑपरेशनल वोई नो आवाँ प्याजेस क्योरी ओफ कोगनेटिव डेवल्पमेंट तो उसी सिद्ध है अन्सर एरिक्सन दिया 8 stages है, एरिक्सन दे spelling किनने है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, देखो, एरिक्सन दे spelling नाल जोड़ लो, एरिक्सन किनने शब्दत है, 8, एरिक्सन दिया stages भी, psychosocial theory दिया 8 है, ठीक, F, R, E, U, D, Friday है 5 शब्द, फिर ये 5 stages है, ठीक, कोहल बर्दी moral लो ले लेने है, moral, M, O, R, A, L, प्लस एक 6, 6 stages, याद रखनता एक तरीक्सा हो सकता है, किसनिया किनिया stages है, इस तो इलाबा उस stages केडिया है, जे रो तुसी देखना चालने हो, ता फ्रायड दिया हो, औरल, ऐणल, फ्लिक, लेटेंसी, н rhino x dr. वेट्ज सटेजिनिया है, awareness, इन canned devices इना theories नहों बड़ी असानिनाल भी याद रख्या जा सकता है, जे कर तुसी cognitiveism दी, कोई strategy apply कर दे हम, मैं एक अप्लाई करके तो अनों दाजना है, very easy है, देखो शरम महसूस नहीं करने, असी educated है, for example, fried दे पंच शबद हैं, F, E, F, R, E, U, D, पंच स्टेजिस हैं, ठीक है, उस दियां स्टेजिस देती हैं गई हैं, oral, anal, phallic, phallic दे spelling गल्थन, latency and genital, four stage है, oral पहले साल विच एक साल, बर्थ तो एक साल, ते oral विच की हुंदा है, एक एक टाम नों समझ दो पहला, एक psychosexual है, लेकिन addiction दी psychosocial theory है, ठीक, sexual दा मतलब, असी की लेने हां, सिर्फ असी genital organ, reproductive organ, ते focus करके, सिर्फ sex दी पर करिया लों समझ दे हां, लेकिन segment, fri, इस नों बड़ा broad का दता सी, any sensory, sensory player, any sensory player, body दे किसे part तो भी sensory player मिलदा है, उसने sex के हासी, ठीक, छोटा बच्चा है, एक सालदा उससा की करदा है, ओके इंदा mouth तो उसनों जड़ा player मिल दिया है, ठीक, focus हैते हैं, दूसरा, एनस चितो स्टूर पाससी कर दे हां, उथे उस दा जड़ा है, दूसरी stage, विच दो साल तक, उसना player उसनों ज्यादा उथो मिलदा है, तीसरा phallic, के ओ जनरली की करदा है, अपने ही sexual organs, reproductive organs नों, जो किन्ने साल लादा है, दो साल तो पांच साल तक दा है, दो तो पांच साल तक दा है, उननों जा टच करता है, जा टच करके ही उसनों player मिलदा है, यह fried दा मनना है, ठीक, तीसरा latency, latency, latency में जो सुफ ता बसता वेच है, जो नहीं दिखाई दे रहा, इट मेंज एथे interest हकम हो जानता है, चौथा यह पांच तो 10 यह 11 साल तक हन, 11 साल तो उसी जान दे है, पबर्टी पीरिड शुरू हो जान दा है, ते sexual organ, reproductive organ बच्चेयां दे, जड़े है, वो functioning स्टार्ट कर जान दे हन, female विच मेंसिल स्पीरिड आने शुरू हो जान दे हन, और noctural emission जड़ा है, boys विच सीमन निकलना शुरू हो जान दा है, naturally जदो biological चेंज आन दे हन, उना दा opposite gender sex विच इंटरस्ट बन दा, लड़कियां वा लड़कियां विच लड़कियां वा लड़कियां विच इंटरस्ट शुरू हो जान दा है, ठीक, हुण इसनों याद करन दा की तरीका है, इसनों पहला ही कर सकते हैं, तुझी, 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 याद हो रही है, विच सक्टिंग, फिर पॉट्टी वाली जगा तेहत रख सकते हो, ठीक है, जैनिटल ओर्गन नों तेहत ले, एक दो, तिन, ठीक है, चौथा खाली, पंजमा के प्रवर्टी पीरिड अडोल्सेंड पता है, के रोमांस शुरू हो जान दा है, तुझी, इसनों तो ड़ा, वर्किंग लोड करता है, मैंनों नहीं लगदा कि तुझी, जो तो पर्सनल अपने रूम चापने कर विच ही, जहां यह हाथ खेलाओं दी भी जुरूरत नहीं है, तुझी विजॉलाइज कर सकते हो, लेकिन हाथ खेला के सौखा हो जान दा है, के तुझी एधे टच कीता है, नीचे टच कीता है, एधे टच कीता है, खाली चड़िया है, थीयाद हो गई, पंजमी स्टेज पता ही है, तो यह यह थीयुरीज नो समझा जा सकता है, बाकी थीयुरीज नो भी डेटेल विच कर लाँगे, लेकिन यह वीडियो फिर लंबा हो रहा है, मेरे खेल यह लंदे वीडियो पसंद नहीं कीते जा रहा है, इस विच वो हो कॉस्चन की बन सकते हैं, के फर्स्ट स्टेज विच जा स ट्वाइलेट ट्रेनिंग के बहुत कुश्चन बन दे हैं, ट्वाइलेट ट्रेनिंग कदो दित्ती जाने चाहिए, क्योंकि यह एजुकेशन दा पार्ट है, ठीक, ने चुडि यह सेकंड स्टेज विच है, उसले येर, फर्स्ट व सेकंड येर तक है, ठीक, बच्चे दा ओपोजिट सेक्स पेरेंट विच, जे लड़का है ते मदर विच, लड़की है ते फादर विच, इंट्रस्ट कदो तक बनिया रहेंदा है, दो तो पांच साल तक, अपार्डिंग तो फ्राइड है, ठीक, बच्चे दा, सेक्शल इंट्रस्ट कदो नहीं हुंदा, पांच तो ग्यारा साल तक ठीक, इस तरह एस तरह एसोशेट करके याद किता जा सकता है, पर बर्टी पीरिट बारे जा अगली अडॉल्सेंट, मेड अडॉल्सेंट, लेटर अडॉल्सेंट बारे असे डिटेल विच जा होर वीडियो विच भी पढ़ांगे, उधे बारे डिटेल हैं, लेकिन एक ठीक, किसे भी ठीक, याद करके तो अडॉल्सेंट, मेरे ख्याल चे काफी है, जित्थों तक मैं पिछले पेप्रांदा अनल्सिस कीता है, हाँ आण वाले पेप्रांदी, प्रडिक्शन मेरी थोड़ी वक्री है, उस ते वीडियो देखता है, निकाल दे मां आण वालगा, कोई सुझेशन होए, इननों नाल नाल जिड़े अच्छे पॉइंट है, एक कोश्चन दे नाल में दसना है, के वो कोश्चन दी नाल, दस-दस कोश्चन दे, इंडिकेट कर रहे हैं, की इंफोर्मेशन, इंपॉर्टन इंफोर्मेशन दे रहे हैं, उस तरह एक कॉपी ते नोट कर लो, एक कॉपी ते एक टॉपिक लिखके, उस दे दो तिन पेज खाली चड़ो तां, जो फिर जे ओहो टॉपिक पढ़ दे हो, उस दो अपडेट कीता जा सके, उस दे विच एड कीता जा सके, इस तरह एक नोट बुक, सीडी पिनुता नो लगा लेन जाएदी है, थेंक यू